Hello everyone, welcome to our channel DRx Deepak pharma. दोस्तों आज की वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। इस वीडियो में हम बात करेंगे B pharmacy second semester unit fifth biochemistry subject के most important topic enzyme inhibition के बारे में। दोस्तों enzyme inhibition एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो 5 मार्क्स में हमेशा पूछा जाता है। तो दोस्तों अपने एग्जाम में जाने से पहले इस क्वेश्चन को ज़रूर से करके जाएं। दोस्तों अगर आपको इस वीडियो की handwritten notes चाहिए तो हमारे telegram channel पे अपलोड हो जाएगी, आप वहां से जाकर देख सकते हैं। telegram channel का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों देखते हैं enzyme inhibition होता क्या है। enzyme inhibition और enzyme inhibitors is defined as a substance which bind with enzymes and brings about decrease in catalytic activity of enzyme। तो इसका मतलब क्या है दोस्तों कि जो enzyme inhibitors होते हैं, जैसे सब्सटेंस होते हैं, वो बाइंड्स करते हैं एंजाइम, क्या करते हैं, डिक्रीज कर देते हैं कैटालिटिक एक्टिविटी ऑफ एंजाइम। तो एंजाइम इनहिबिटर एक ऐसा इनहिबिटर है जो बाइंड करता है हमारे एंजाइम के साथ और वो डिक्रीज कर देती है कैटालिटिक एक्टिविटी ऑफ एंजाइम्स। अब आगे समझते हैं दोस्तों, inhibitors are those compound which block the active site. Inhibitors वो कंपाउंड होते हैं वो जो ब्लॉक कर देते हैं एक्टिव साइट्स को एंजाइम्स के। They can not form complex substrate, ये कॉम्प्लेक्स सबस्ट्रेट फॉर्म नहीं कर पाते हैं। They do not form any product. जब ये कॉम्प्लेक्स सबस्ट्रेट फॉर्म नहीं करेंगे तो प्रोडक्ट भी फॉर्म नहीं कर पाएंगे। लाइक एन एग्जाम्पल दोस्तों देख सकते हो एंजाइम और सबस्ट्रेट हमारे पास है, ये दोनों जब कंबाइंड होते हैं तो एंजाइम सबस्ट्रेट बनाते हैं कॉम्प्लेक्स। जब ये ही नहीं फॉर्म हो पाएंगे तो प्रोडक्ट हमारा कैसे फॉर्म होगा? तो एंजाइम इनहिबिटर प्रॉब्लम करती है। बाय एंजाइम इनहिबिटर्स में आपको ये जरूर लिखना है कि ये डिक्रीज करती है catalytic activity of enzymes. Three categories of enzyme inhibition types, तीन टाइप्स में बटी हुई है enzyme inhibition की कैटेगरीज। पहला है रिवर्सिबल इनहिबिशन, इरिवर्सिबल इनहिबिशन और allosteric inhibition. नाम से पता चल रहा है रिवर्सिबल तो मतलब ये दोबारा रिवर्सिबल हो सकता है, इरिवर्सिबल मतलब ये इरिवर्सिबल नहीं हो सकता, और एलोस्टेटिक मतलब शेप चेंज कर लेता है जो इनहिबिशन एंजाइम के टाइम। फर्स्ट रिवर्सिबल इनहिबिशन होता क्या है उसके बारे में अब हम समझ लेते हैं। Inhibition bind non covalently with enzyme, when inhibitor remove the enzyme inhibition is reversed. तो इसमें क्या बोल रहा है, जो इनहिबिटर्स हमारा होता है वो बाइंड होता है कैसे, non covalently with enzyme, enzyme के साथ। तो when inhibitor remove the enzyme inhibition is reverse. जब इसमें क्या है, इनहिबिटर हमारा बाइंड भी होता है रिमूव भी होता है, तो ये रिवर्सिबल एक तरह का प्रोसेस है। ये सब डिवाइडेड इंटू दो तरह में है, एक कंपिटिटिव इनहिबिशन में, एक नॉन कंपिटिटिव इनहिबिशन में। नॉन कंपिटिटिव इनहिबिशन में अब कंपिटिटिव इनहिबिशन की बात करते हैं। नाम से पता चला कंपिटिटिव इनहिबिशन, तो इसके बीच कंपटीशन होता है कि इनहिबिटर और जो हमारा सबस्ट्रेट है उसके बीच कंपटीशन होता है कि कौन पहले जाएगा, तो एंजाइम जाने की भी कोशिश करती है, कंपटीशन होता है। तो इसमें क्या है, competitive inhibition are those inhibition in which there is common structure होते हैं and substrate, they both can fully occupied the active site of enzymes. तो इसमें क्या होता है, कंपिटिटिव इनहिबिशन में दोनों का कॉमन स्ट्रक्चर होता है दोस्तों, और ये दो सबस्ट्रेट होते हैं फुली ऑक्यूपाइड हो जाते हैं एक्टिव साइट ऑफ एंजाइम्स के।
They both show competition for binding the enzymes. ये जो दोनों हैं ये कंपटीशन शो करते हैं एंजाइम्स को बाइंड करने में, binding the enzymes. Like in example आप समझ सकते हो, जैसे ये एंजाइम है, इसके साथ सबस्ट्रेट है, इसके साथ इनहिबिटर, तो EI भी फॉर्म करेगा, ES भी फॉर्म करेगा। जब ES form करेगा मतलब एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स फॉर्म करेगा, तभी तो हमारा प्रोडक्ट बनेगा। तो जब इनहिबिटर कर जाता है तो नहीं बन पाता। तो क्या होता है, enzyme inhibitor complex formation but not form product. जो enzyme inhibitors होते हैं वो तो कॉम्प्लेक्स तो फॉर्मेशन कर लेते हैं लेकिन वो प्रोडक्ट फॉर्म नहीं कर पाते। और जो बाइंडिंग एक्टिव साइट है अपना एंजाइम्स होता है वो बाइंड कर लेता है, तो उसके कारण होता है दोस्तों। अब आगे हम समझते हैं नॉन कॉम्पिटिटिव। नॉन कॉम्पिटिटिव यहाँ कोई कंपटीशन नहीं है, तो यहाँ क्या होता है, स्ट्रक्चर not same. अब यहाँ कंपटीशन नहीं है, एक कमजोर है एक तेज है, तो उसके बीच कंपटीशन नहीं हो सकता है दोस्तों। तो लाइक एन एग्जाम्पल यहाँ देख सकते हैं, reduce the activity of the enzyme and binds equally well to the enzymes. Binds equally हो जाते हैं वेल टू the enzymes, यहाँ पे कोई कंपटीशन नहीं है। Bind to a site that is not the active site, यहाँ कहीं भी बाइंड हो, जो एक्टिव साइट नहीं वहाँ पर भी बाइंड हो सकती है, कोई problem. Like an example alkaline glucose 6 phosphate inhibits hexokinase in brain. जो ग्लूकोज 6 फॉस्फेट है वो इनहिबिट्स किस करते हैं, हेक्सोकाइनेस इन ब्रेन। यहाँ एंजाइम की एक्टिविटी क्या होती है, डिक्रीज हो जाती है और ये लेस प्रोडक्ट बनाती है। जैसे कि दोस्तों ये एंजाइम यहाँ सबस्ट्रेट इनहिबिटर्स है। जब एंजाइम और सबस्ट्रेट पूरा, मतलब ये पूरा फिट होगा तब तो अच्छा प्रोडक्ट देगा, तब तो हमें अच्छा प्रोडक्ट देगा। अब बीच में इनहिबिटर्स है तो ये क्या है, एक ये तो प्रोडक्ट बनेगा लेकिन यहाँ पे क्या बनेगा, हमारा लेस प्रोडक्ट बनेगा। तो ये हुआ नॉन कॉम्पिटिटिव इनहिबिशन के बारे में। अब समझ लेते हैं दोस्तों इरिवर्सिबल इनहिबिशन। अब इरिवर्सिबल इनहिबिशन क्या होता है, नाम से पता चल रहा है इरिवर्सिबल मतलब ये रिवर्सिबल नहीं है, ये इरिवर्सिबल है, तो ये इरिवर्सिबल नहीं हो पाएगा दोबारा। जैसे इनहिबिटर्स बाइंड कोवेलेंटली, उसमें क्या था रिवर्सिबल में नॉन कोवेलेंटली, यहाँ पे कोवेलेंटली है with the enzymes and active them, और एंजाइम को एक्टिव देम कर देते हैं। Like an example toxic substance that block the enzymes, example में क्या आ जाएगा आयोडो एसीटेट। वी मैक्स यहाँ पे क्या होगा दोस्तों, उसकी वैल्यू चेंज होगी लेकिन Km की वैल्यू नहीं चेंज होगी। आप इसको मैं आपको मिचेल मैंटिन ग्राफ के इक्वेशन में अच्छे से समझाऊंगा, वी मैक्स Km ये सब क्या है। एलोस्टेटिक इनहिबिशन, अब एलोस्टेटिक इनहिबिशन मतलब क्या होता है, ये अपना शेप ही चेंज कर लेता है, एक तरह का ऐसा inhibition. Some of the enzyme possess additional site known as allosteric site. कुछ ऐसे एंजाइम्स होते हैं जो पोजेस करते हैं एडिशनल साइट नॉन एज, उसको हम एलोस्टेटिक साइट बोलते हैं। जैसे दोस्तों आप देख सकते हो इस फिगर में कि यहाँ पे एक एक्टिव साइट है, एलोस्टेटिक साइट है। तो यहाँ देख सकते हो एलोस्टेटिक साइट कोई एडिशनल साइट फॉर्म करता है, उसी को हम एलोस्टेटिक साइट बोलते हैं। यहाँ पे क्या होता है, एंजाइम जो होता है अपना शेप चेंज कर लेता है। जैसे यहाँ एंजाइम है और यहाँ सबस्ट्रेट है और ये इनहिबिटर्स है। तो ये क्या हुआ, जब इन एंजाइम के साथ इनहिबिटर हमारा आके बाइंड हो रहा है तो यहाँ देख सकते हो ये अपना शेप ही चेंज कर देता है, एक्चुअल शेप इन चेंज।
चेंज कर लेता है, एंजाइम जो है अपना एक्चुअल शेप ही चेंज कर लेता है। तो इसी को हम एलोस्टेटिक इनहिबिशन कहते हैं। दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि आप लोगों को ये टॉपिक समझ में आई होगी। अगर आपको कहीं भी प्रॉब्लम है तो कमेंट्स में पूछ सकते हैं। दोस्तों अगर आप enzyme inhibition में इतना लिख के आते हो 5 मार्क्स में सफिशियंट है। दोस्तों I hope ये वीडियो आप सभी को पसंद आई होगी। Please like, share and subscribe, also share with friends.